सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। श्री महात्मा शिव महापुराण जो कि कथा गुरुजी अभी वाच रहे थे, सातवें दिन और आखिरी दिन की कथा में गुरुजी ने दो पत्र पढ़े। पत्र तो बहुत सारे पढ़े थे, मैं उन सभी पत्रों का वर्णन आपके सम्मुख में करूंगा कि एक ही फैलोपियन ट्यूब से कैसे एक माता को संतान की प्राप्ति हो गई। हर नारी के शरीर में दो फैलोपियन ट्यूब होती है, ये बात आप सभी जानते होंगे कि एक फैलोपियन ट्यूब से कैसे उन माता को संतान प्राप्ति हो गई। साथ ही साथ में सोमनाथ, मल्लिकार्जुन और नागेश्वर, इन तीनों, ये जो तीन ज्योतिर्लिंग है, इन तीन ज्योतिर्लिंगों का उपायों का वर्णन भी आपके सम्मुख में करूंगा। साथ ही साथ में यदि नारी को रजस्वला धर्म से कोई भी समस्या, रजस्वला धर्म से संबंधित कोई भी समस्या है, उस समस्या का समाधान आपको कैसे करना है, उसके लिए आपको क्या उपाय करना है, उसकी जानकारी भी आपको हम इस वीडियो में देंगे। पर उससे पहले आप एक छोटा सा प्यारा सा शिव भक्त होने के नाते कार्य कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो अब हम पढ़ते हैं गुरु जी की कथा के पत्र। सबसे पहले पत्र की आपको जानकारी देते हैं। तो जो सबसे पहला पत्र था, एक माता ने लिखा कि गुरुजी मेरे जीवन में बहुत दुख था, दुख इतना था कि मैं किसी से क्या वर्णन कर सकती हूँ। हमारे ही आसपास में एक प्रतिभा जी नाम की महिला रहती थी, उन्होंने मुझे आपकी कथा के बारे में वर्णन करा। मेरे बच्चे नौकरी की तैयारी करते थे, पूरे दिल से तैयारी करते थे, पर छः साल से ज़्यादा हो गया था उनकी सरकारी नौकरी नहीं लग रही थी। तैयारी करते करते वो बहुत परेशान हो गए थे। फिर मैंने आपकी कथा के बारे में सुना। आपकी कथा सुन के एक कलश जल का उपाय भगवान शंकर के मंदिर में करना प्रारंभ करा। एक कलश जल का वर्णन मैं क्या करूँ गुरुजी, एक कलश जल मैं चढ़ाती रही, बाबा से प्रार्थना करती रही। साथ में ही मैंने अपने बेटे से भी कहा कि तुझे जो गुरुजी उपाय बताते हैं परीक्षा वाले दिन कि बेलपत्र की बीच वाली पत्ती पर शहद लगाकर आपको एग्ज़ाम देने जाना चाहिए। पहले बेलपत्र की बीच वाली पत्ती पर शहद लगाओ और शहद लगा के उस पत्ती को चिपका दो, शिवलिंग पर चिपका दो और फिर एग्ज़ाम देने जाओ। यदि तुमने सही में मेहनत की है तो उसका परिणाम तुम्हारे लिए आएगा ही आएगा, तुम उस एग्ज़ाम में पास अवश्य ही होगे। तो उसके बेटे तो उनके बेटे ने कहा कि ऐसा कोई होता है क्या, बेलपत्र चिपकाने से कोई नौकरी मिल जाती है? पर उन्होंने उनके कहने पर उपाय किया। कई वर्षों की मेहनत उनकी रंग लाई और पीएनबी बैंक में उनकी नौकरी लग गई। अब अगला पत्र पढ़ते हैं जो कि सबसे महत्वपूर्ण पत्र था। पत्र लिखने वाली थी निकिता जी, जिन्होंने बताया कि गुरुजी मैं ये पूरी लिस्ट लगा रही हूँ। पूरी लिस्ट किस चीज़ की, जो जो उनकी जांचें हुई, जो जो उनकी रिपोर्ट आई, उन सब की उन्होंने लिस्ट लगाई। उन सारी रिपोर्टों को उस पत्र के साथ में बताया। निकिता जी जो कि गोरखपुर से थी, जिन्होंने बताया गुरुजी मेरा गर्भ ठहरा, गर्भ ठहरा, लेकिन गर्भ ठहरने के बाद में मेरा बच्चा खराब हो गया। डॉक्टर ने बताया कि बच्चा पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, इस बच्चे को पैदा करना आपके लिए अच्छा नहीं है और इस बच्चे की वजह से आपकी फेलोपियन ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब की जानकारी आपको होती है, नारी के शरीर में दो ट्यूब होती है फेलोपियन ट्यूब, जिनसे जिनसे अंडा जो कि एग होता है वो निकलता है और फिर उसमें निषेचन निषेचन होने के बाद में संतान की प्राप्ति होती है। हर नारी के शरीर में, हर माता के शरीर में ये दो फेलोपियन ट्यूब होती है। इसमें से एक ट्यूब उनकी खराब हो गई पूरी तरह से। जब उनके घर में बच्चा था, गर्भ में बच्चा था, तो बच्चे की बच्चा खराब हुआ, बच्चा पूर्ण तरह से स्वस्थ पैदा नहीं हो पाया और साथ में उनकी फेलोपियन ट्यूब खराब हो गई। जो दूसरी ट्यूब थी उनके पास में, वो ट्यूब बंद थी। डॉक्टर ने कहा कि ये ट्यूब बंद है, आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो सकती किसी भी तरह से। अब आप कितनी ही कोशिश कर ले, जो एक ट्यूब थी वो खराब, एक ट्यूब थी वो ख़राब हो गई, दूसरी ट्यूब बंद पड़ी है। फिर गुरुजी मुझे बहुत रोना हो गया, बहुत रोना आया, क्योंकि दो ट्यूब में से एक तो ख़राब हो गई और दूसरी ट्यूब बची थी वो बंद थी। डॉक्टर ने बोल दिया था कि अब तुम्हारे बच्चा नहीं हो सकता। फिर मेरे मोबाइल पर गुरुजी आपकी कथा की एक क्लिप आई। उस क्लिप में आप शिव महापुराण की कथा बता रहे थे, तो मुझे क्लिप देखकर शिव महापुराण कथा सुनने की इच्छा हुई। मैंने शिव महापुराण की कथा सुनी। कथा सुनने के साथ में ही धीरे धीरे मुझे पशुपतिनाथ के व्रत की जानकारी प्राप्त हुई और साथ में जो सबसे सफल उपाय है सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय, उसकी जानकारी भी प्राप्त हुई। मैंने सोचा क्यों ना एक ही तो फेलोपियन ट्यूब है, महादेव से प्रार्थना करती हूँ, विनती मांगती हूँ भोले बाबा से कि मुझे संतान प्राप्त कराए। तो उन्होंने पशुपतिनाथ का व्रत किया। सफ़ेद आंकड़े की जड़ को पति और पत्नी दोनों लेकर आए। भगवान शंकर के शिवलिंग पर से 21 बार तुम्रुकेश्वर Mahadev का नाम लेकर उन्होंने उस जड़ को घुमाया और उसके बाद अपनी कमर में वो माता ने लाल धागे में उस जड़ को अपनी कमर में बांध लिया। अब उसके बाद में पीपल के पत्ते वाला भी उपाय वो प्रतिदिन करती रही। साथ में एक कलश जल और एक बेलपत्र शिवलिंग पर समर्पित करते रहे। उस बेलपत्र को नंदी जी के पीछे की तरफ बैठकर खाते रहे, बाबा से प्रार्थना करते रहे, एक ही फेलोपियन ट्यूब है बाबा, वो भी बंद है, कोई चमत्कार कर दो, मुझे संतान की प्राप्ति करा दो। जब उन्होंने ये उपाय किया, उनका गर्भ ठहरा, खुशी प्राप्त हुई, पर फिर भी वो जल चढ़ाती रही, बेलपत्र खाती रही और एक सितंबर यानी कि एक तारीख नवा महीना 2022 में उनको पुत्र के रूप में संतान की प्राप्ति हुई। और जो संतान उनको प्राप्त हुई, जो पुत्र प्राप्त हुआ, उस पुत्र का नाम रखा उन्होंने सोमेश्वर। सोमेश्वर जो कि महादेव का ही एक नाम है, उनके नाम पर ही उन्होंने अपने पुत्र का नाम रखा। तो आप देख लीजिए किस प्रकार से केवल सफ़ेद आंकड़े की जड़ के उपाय से उनको संतान की प्राप्ति हुई। आपको भी विश्वास रखना है, सफ़ेद आंकड़े की जड़ से आपको भी संतान की प्राप्ति हो सकती है, बस विश्वास रखिए। गुरुजी ने कथा में साफ-साफ कहा कि जब गुरुजी ने सात बेलपत्र वाला जो उपाय बताया था, अभी आप भी जानते हैं गुरुजी ने सात बेलपत्र वाला उपाय बताया था और पांच स्थान जल वाला उपाय कि पहला बेलपत्र पितरों के यहाँ पे, दूसरा बेलपत्र आपको बेलपत्री के नीचे वहाँ जल समर्पित करना है, तीसरा बेलपत्र आपको माता अशोक सुंदरी माता अशोक सुंदरी के स्थान पर वहाँ जल समर्पित करना है, एक बेलपत्र माता पार्वती के यहाँ पर वहाँ जल वहाँ जल समर्पित करना है, एक बेलपत्र नंदी जी के पैर के ऊपर वहाँ जल नहीं समर्पित करना, एक बेलपत्र शिवलिंग के ऊपर वहाँ जल समर्पित करना है और एक बेलपत्र जो कि जलाधारी है उनको छुआ कर, यदि जलाधारी नहीं है तो शिवलिंग पर ही स्पर्श करके महादेव की पांचों बेटियों का नाम जया, विषहरा, शामली वाली, दूतली और देव, ये वाला उपाय गुरुजी ने बताया था। यदि धन की कमी है और आप कुबेरेश्वर धाम जाना चाहते हो तो ये उपाय अवश्य करो, गुरुजी ने कहा था, इसका वर्णन करा था। तो एक बेटी ने उनको मैसेज करा, क्या गुरुजी ये उपाय करने से धन की प्राप्ति हो सकती है? तो गुरुजी ने साफ कहा है, यदि तुम्हारे मन के अंदर अविश्वास है, जैसे कि उपाय करने से पहले ही तुमने सोच लिया कि पशुपति व्रत सफल होगा नहीं होगा, या फिर सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय करने से पहले सोच लिया क्या ये उपाय सफल होगा या नहीं होगा, तो यदि आपका विश्वास नहीं है तो आप उपाय ना करें। गुरुजी ने साफ कहा है, यदि आपका विश्वास नहीं है, यदि सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय करने से पहले भी आप दो बार सोच रहे हैं कि करूँ या ना करूँ, क्या ये सफल होगा या ना होगा, तो आप कृपया करके कोई भी उपाय, चाहे वो सफ़ेद आंकड़े की जड़ का ही उपाय क्यों ना हो, कोई भी उपाय ना करें। यदि दृढ़ निश्चय है, दृढ़ विश्वास है कि कुछ भी हो जाए, मेरा अटूट विश्वास है महादेव मुझे वो प्राप्त कराएगा, वो चीज़ देगा ज़रूर जिसकी मुझे कामना है, तो फिर ज़रूर उपाय करें। अगला जो पत्र था वो भी संतान प्राप्ति के लिए ही था, जिसके बारे में हम आपको अभी जानकारी देते हैं। तो अगला जो पत्र लिखा था वो लिखा था आभा त्रिपाठी जी ने। आभा त्रिपाठी जी ने अपने पत्र में जानकारी दी कि गुरुजी दो साल, चार साल, छः साल, आठ साल, दस साल, पंद्रह साल निकल गए शादी होने के बाद। पंद्रह वर्षों तक मुझे संतान की प्राप्ति नहीं हुई, सब कुछ मैंने करके देख लिया, फिर भी मुझे संतान प्राप्त नहीं हो पाई। सारे जगह जाके आ गई, फिर भी संतान प्राप्त नहीं हुई। तो हमारे यहाँ पर एक सब्जी बेचने वाली आती थी, उसके ठेले में आपका फ़ोन, उसके ठेले में फ़ोन रखा था और उस फ़ोन पर आपकी कथा चल रही थी। तो उन्होंने मुझसे कहा कि दीदी क्या आप ये गुरुजी की कथा सुनती हो? तो उन्होंने कहा नहीं, मैं नहीं सुनती। तो कहा कि एक बार सुनो इस कथा को, एक बार सुनो ये गुरुजी की कथा को, निश्चित रूप से आपके मन को शांति मिलेगी और जो मनोकामना है वो प्राप्त होगी। फिर मैंने उनके फ़ोन में आपकी कथा की जानकारी और आपके नाम के बारे में सुना, आपकी कथा और आपका नाम जाना गुरुजी। फिर मैंने अपने ही फ़ोन में और टीवी पर वो कथा सुनना प्रारंभ करी जिसकी मुझे जानकारी प्राप्त हुई थी। मैंने कथा सुनी आपकी, शिव महापुराण की और टीवी के सम्मुख में आसन लगाकर मैं पलंग पर ही बैठ पाती थी। गुरुजी आसन लगाकर कथा सुनी और कथा सुनते हुए प्रार्थना करी कि जब सारे डॉक्टर मना कर चुके हैं, पंद्रह वर्ष हो चुके हैं, कोई मुझे संतान प्राप्त नहीं करा सकता, तो महादेव अब तू ही है जो कि मुझे संतान की प्राप्ति कराएगा। उन्होंने कथा सुनी, उपाय किए, पशुपतिनाथ सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय विश्वास करा और उनको संतान की प्राप्ति हुई। अब हम आपको बताते हैं रजस्वला धर्म से संबंधित उपाय। तो सबसे पहला उपाय, यदि मान लो कि आप घर से बाहर नहीं जा सकते और आपके रजस्वला धर्म से संबंधित कोई भी समस्या है, पीरियड से संबंधित, पीसीओडी से संबंधित या और भी कोई समस्या है, क्योंकि मैं डॉक्टर तो हूँ नहीं कि मुझे सारी जानकारी हो, तो इस वजह से या पीसीओडी की कोई भी समस्या हो तो क्या करना है आपको, एक दिन में तीन बार जल पीना है। आपके जो जल भरा रखा होता है, फिर वो रसोई घर में हो, जहाँ पर भी हो, जहाँ से भी आप जल पीते हो, तो जल पीते समय आपको जैसे हम आचमन करते हैं, आचमन करते समय उसी प्रकार आपको अपने हाथ में जल लेना है और जल लेते समय आपको नाम लेना है माता अस्कनी। कौन सी माता? माता अस्कनी का नाम लेना है। सुबह एक बार जल पीना है, फिर दिन में एक बार जल पीना है और शाम को जब आप सोने वाले हो तब जल पीना है। तीन बार आपको जल का आचमन करना है माता अस्कनी के नाम से। तीन बार जल पीना है। जल तब तक पीते रहना है जब तक जो भी आपकी समस्या है उसका समाधान नहीं हो जाता। यदि मान लीजिए कि आप घर से बाहर जाते हैं, शिव मंदिर जा सकते हैं, तो फिर एक काम कीजिए, जो ये पुष्प आप देख रहे हैं ये गुड़हल का पुष्प है। इस पुष्प को आपको ढूंढना है, आपके आसपास जहाँ कहीं भी हो ये पुष्प मिल जाए तो इस पुष्प का उपाय करना है। करना क्या है आपको, इस पुष्प को लेके जाना है। अब ये उपाय दो तरह से बता रहा हूँ, जो माताओं बहनों की शादी हो चुकी है उनके लिए और जिनकी शादी नहीं है, जो कुंवारी लड़कियां हैं उनके लिए भी ये उपाय। गुड़हल का पुष्प भी आपको लेना है। जिन माताओं बहनों की शादी हो चुकी है उनको ये पुष्प समर्पित करना है माता अशोक सुंदरी के स्थान पर। प्रतिदिन जाना है, प्रतिदिन समर्पित करना है। प्रतिदिन जाइए, प्रतिदिन समर्पित कर दिए। जिस दिन आपका व्रत हो उस दिन इस उपाय को ना करें, क्योंकि इस पुष्प को खाना होता है। तो शिव जी के सम्मुख में बैठिए, माता अशोक सुंदरी के स्थान पर इस पुष्प को समर्पित कर दीजिए। समर्पित करके बाबा से प्रार्थना कीजिए, माता से प्रार्थना कीजिए, हे माता मेरी इस समस्या का समाधान करो। और उसके बाद शिव जी के सम्मुख में बैठकर शिव जी को देखते हुए इस गुड़हल के पुष्प को खा लेना है, चबा चबा कर। पाँच दस मिनट बाद खाना है, जब तक ये पुष्प समर्पित रहे। आपको चबा चबा कर इस पुष्प को खा लेना है। शिव जी के सम्मुख में बैठकर प्रतिदिन ये उपाय करना है। अब जो कुंवारी लड़कियां हैं, यानी कि जिनका विवाह नहीं हुआ है, उनको क्या करना है, वो जब शिव मंदिर में जाएंगे तो आपने देखा होगा माता पार्वती का स्थान, जो माता पार्वती का स्थान है उनके चरणों में ये लाल पुष्प, गुड़हल वाला पुष्प आपको समर्पित करना है। समर्पित करने के बाद में एक और बात, जब आप जो शादीशुदा माताएं हैं वो जब इस पुष्प को समर्पित कर रही हो लाल पुष्प को, तो उनको माता मातंगी का नाम लेना है। कौन सी माता? माता मातंगी का नाम लेना है पुष्प समर्पित करते हुए, और माता मातंगी से प्रार्थना करनी है रजस्वला धर्म को समाप्त करने के लिए। और जो माताएं बहनें जिनका जो कुंवारी अवस्था में, उनको ये पुष्प माता पार्वती के चरणों में समर्पित करना है और माता पार्वती के चरणों में समर्पित करते हुए माता मातंगी का नाम लेना है और माता मातंगी का नाम लेकर इस पुष्प को वहीं शिव जी के सम्मुख में बैठकर बैठकर माता के सम्मुख में बैठकर पुष्प को चबा चबा कर खा लेना है। आपकी रजस्वला धर्म से संबंधित सभी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। अब हम आपको बताते हैं सोमनाथ ज्योतिर्लिंग, मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग और साथ में जो नागेश्वर ज्योतिर्लिंग है उनके उपाय। तो सबसे पहले सोमनाथ ज्योतिर्लिंग का उपाय। सोमनाथ ज्योतिर्लिंग का जो उपाय है, यदि आपको चर्म की समस्या हो गई है, कहीं पर भी चर्म रोग हो गया है, उस चर्म रोग को समाप्त करने के लिए आपको सोमनाथ ज्योतिर्लिंग का उपाय करना है। क्या करना है आपको? अलोनी गोबरी। अलोनी गोबरी कौन सी होती है? जब गाय गोबर करती है तो उस गोबर को उठाकर दीवार पर नहीं थापा जाता, वो रोड पर ही सूख जाता है। तो जब उसका कंडा बन जाता है उसको आपको लेना है, उसको जलाकर उसकी भस्म तैयार करनी है और उस भस्म को सोमवार के दिन सोमनाथ के नाम से शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देनी है। थोड़ी देर समर्पित रहने के बाद में उस उस भस्म को समर्पित करके थोड़ी देर बाद भस्म को लेकर आना है और फिर जिस स्थान पर यानी कि जहाँ पर आप नहाते हैं वहाँ पर जो बाल्टी हो उस बाल्टी में उस भस्म को डाल देना है और भस्म को डालने के बाद में थोड़ा सा उसमें गंगा जल डाल देना है। प्रतिदिन उस भस्म को डालकर स्नान करना है। आपके चर्म से संबंधित समस्या पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। अब हम चलते हैं मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग के उपाय की तरफ। तो जो मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग है वो मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग का स्मरण करते हुए शिव जी के सम्मुख में एक दीप प्रज्वलित कीजिए गोल बाती का, और घी का दीप आपको ये प्रज्वलित करना है। और घी का दीप प्रज्वलित करने के बाद में इस घी के दीप पर आपको एक प्लेट ढक देनी है। प्लेट ढकने के बाद में उस प्लेट में कालोच आ जाएगी और वो जो कालोच आएगी उस कालोच को आपको निकालना है और फिर गाय का घी मिलाना है। गाय का घी मिलाकर मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग के नाम से आपके नयनों में लगाना है। आपके नयनों से संबंधित यानी कि नेत्र से संबंधित जो भी समस्या होगी वह पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी कुछ ही दिनों में। जब तक लगाते रहे जब तक कि आपके नयनों की समस्या समाप्त ना हो जाए। अब अंतिम उपाय जो कि है नागेश्वर ज्योतिर्लिंग का। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग, यदि स्वप्न में सांप दिखते हैं या फिर साथ में आपके घर के अंदर सांप निकलते हैं या आपको ऐसा लगता है कि आपको स्वप्न के अंदर सांप से डर है, तो फिर एक पीपल का पत्ता लीजिए, उस पीपल के पत्ते पर चांदी के नाग नागिन रखिए। आपके पूरे घर के अंदर नागेश्वर महादेव के नाम से, नागेश्वर ज्योतिर्लिंग के नाम से उन नाग नागिन को पीपल के पत्ते के ऊपर रख के घुमा लीजिए और घुमाने के बाद में बहते हुए जल में उनका विसर्जन कर दीजिए, पीपल के पत्ते का विसर्जन कर दीजिए। आपके घर में कभी भी नाग नागिन नहीं दिखेंगे, आपको स्वप्न में कभी भी नाग नागिन नहीं दिखेंगे। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग का ये महा उपाय। तो ये थे पत्र और उपाय जिसके जानकारी हमने आपको दी। वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दे। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल, हर हर महादेव।